गुड इवनिंग आप सभी बच्चों को। <clears throat> पीटी का जैसा कि आपको पता है कि टेबुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आपके 10 क्वेश्चन इससे आने हैं। हो सकता हो दो टेबल पूछे, हो सकता हो तीन टेबल पूछ ले आपसे। तो इसलिए टेबल की प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। देखिए, इन चीज़ों में केवल प्रैक्टिस है, बहुत कुछ ज़्यादा समझने वाला नहीं है। जहाँ से क्वेश्चन मिले वहाँ से करिए। पचास क्वेश्चन मैं करवाऊँगा, या हो सकता है आप लोग कहेंगे तो और ज़्यादा कर, ज़्यादा करवा दूँगा। कल से क्लास आपकी शुरू हुई है इसकी। पहला पार्ट मैंने आपको पढ़ाया है, उसमें आपके पाँच क्वेश्चन कराए गए हैं। उसके आगे से आज मैं आपको करवा रहा हूँ। हर एक बच्चा ज़िम्मेदारी से ध्यान देगा। चलिए देखिए, देखिएगा, मार्कर मोटा कर लूँ, हर एक बच्चा देखेगा ज़िम्मेदारी के साथ। देखिएगा, निम्नलिखित तालिका को पढ़िए और उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये आर्स लिखे गए हैं, डिस्टेंस ट्रेवल्ड, दूरी जो तय की गई है वो किलोमीटर में लिखी गई है। दो लोग हैं ए और बी। पहले घंटे में ए 20 किलोमीटर की दूरी तय करता है, बी 25 किलोमीटर की दूरी तय करता है। दूसरे घंटे में आपका ए 30 किलोमीटर की दूरी तय करता है, बी 40 किलोमीटर की दूरी तय करता है। तीसरे घंटे में ए 20 किलोमीटर की दूरी तय करता है, बी 25 किलो सॉरी 35 किलोमीटर की दूरी तय करता है। इसी तरीके से आगे भी लिखा गया है, हर एक बच्चा ध्यान देगा। आइए सीधे प्रश्नों पे आते हैं। बोला गया है बी की पहले चार घंटे में औसत गति कितनी है, ये आपसे पूछा है। पहले चार घंटे में औसत गति, पहला घंटा, दूसरा घंटा, तीसरा घंटा और ये चौथा घंटा दिखाई दे रहा है। तो बी कितना चला, 25, 40, 35 और 25 चला। आ रही है बात समझ में? तो यहाँ से इन कुल चार घंटों में कितनी दूरी तय की गई है पता करिए, जोड़कर पता चलेगा। और ध्यान दीजिएगा, औसत चाल बराबर क्या होता है? औसत चाल बराबर होता है कुल दूरी और बटा में कुल समय। याद रखिएगा। तो हमें चाहिए बी की औसत चाल, ध्यान से देखिएगा। तो बी इन चार घंटों में कितनी दूरी तय किया है, टोटल वो दूरी आपको निकालनी पड़ेगी। Then you have to add it here 25, 40, 35 और ये 25, और कुल समय कितना है, चार घंटा। जोड़ेंगे तो 25, 25, 50, 50 और 40, 90, 90 और 135, 125 हो गया। 125 बटा में चार, तो आएगा इकतीस दशमलव दो पांच किलोमीटर प्रति घंटा।
ये आ गया आपका औसत चाल। प्रथम चार घंटों में बी की ये औसत चाल है। क्लियर हो गया? आ रही है बात समझ में? कोई डाउट तो नहीं? जो आंकड़े दिए गए उसके आधार पे आराम से आंसर दे सकते हैं। चलिए देखिए, पूछा गया है ए की पहले पाँच घंटे की गति तथा अंतिम पाँच घंटे घंटे की गति के बीच का अनुपात कितना होगा? ए के पहले पाँच घंटे की गति, ध्यान से देखिएगा, पहले पाँच घंटे की गति यानी कि ये पूरी गतियाँ उठानी है आपको, ठीक है, और बी के और इसी के ए के अंतिम पाँच घंटे की गति के बीच में अनुपात पूछा गया है। तो बच्चों देखिए, इसको जोड़ेंगे तो ये हो गया तीस बीस पचास, पचास बीस सत्तर, सत्तर और पच्चीस और पंद्रह कितना हुआ आपका? चालीस। तो सत्तर और चालीस कितना हो गया? एक सौ दस। एक सौ दस आ गया योग। इसको अगर बच्चों आप ऐड करेंगे तो पच्चीस और पंद्रह चालीस, चालीस और बीस साठ, साठ तीस नब्बे, नब्बे और पैंतीस एक सौ पच्चीस। यही जो योग दिखाई दे रहा है इसी का आपको रेशियो लेना है। तो ध्यान से देखिएगा, 110 और यहाँ बना 125। हर एक बच्चा देखेगा, कटेगा ये आराम से किससे, पाँच से अगर कटाना हो तो कटा सकते हैं। तो यह आएगा बच्चों पाँच दूना दस, पाँच दूना दस, और यह आएगा आपका कितना, पच्चीस, बाईस और पच्चीस, ये आपका रेशियो हो जाएगा। ए के पहले पाँच घंटे के दौरान तय की गई दूरियों की बात करें तो जोड़ लिया, और ए के अंतिम पाँच घंटों के दौरान तय की गई दूरियों की बात करें तो उनको भी जोड़ लिया, तो इसका रेशियो ले लिया, तो आगे आपका रिजल्ट कितना, बाईस और पच्चीस। क्लियर है सारे बच्चों को? हर एक बच्चा ध्यान देगा ज़िम्मेदारी के साथ। अब आ जाइए, इसके बाद है आपका अगला सवाल। बोला गया है आठवें घंटे के अंत में ए तथा बी के बीच की दूरी कितनी है। हर एक बच्चा ध्यान दे, आठवें घंटे के अंत में ए और बी के बीच की दूरी कितनी है। तो आठवें घंटे का अंत मतलब ये केवल 35 और 15 नहीं लेंगे, समझिएगा। आठवें घंटे के अंत तक ए कितनी दूरी तय कर चुका है, ये पूरा ऐड होगा, सही है, ये पूरा ऐड होगा। फिर उसके बाद बी की बात कर रहा है, आठवें घंटे के अंत में ये कितनी दूरी तय कर दिया है, ये पूरा ऐड होगा। आठवें घंटे के अंत तक ए तथा बी के बीच की दूरी कितनी है, तो आठवें घंटे तक पूरा ए कितनी दूरी तय किया है वो निकालेंगे, और आठवें घंटे के अंत तक पूरा बी कितनी दूरी तय किया है वो आपको निकालना पड़ेगा। भाषा समझ में आई? ये नहीं कि केवल एट्थ आवर लिखा हुआ है, ये गलत है। First second third fourth fifth T H होगा यहाँ, सिक्स ये भी टी एच होगा, सेवेंथ टी एच होगा, ये भी टी एच होगा, ये भी टी एच होगा, ये भी टी एच होगा, ठीक है। हर एक बच्चा देखे, एस टी नहीं लगता, फ़र्स्ट सेकेंड थर्ड फिर फोर्थ, टी एच यहाँ से शुरू हो जाता है और फिफ्थ ऐसे चलेगा, six seventh eight nine tenth ऐसे। तो आठवें घंटे के अंत तक ए द्वारा तय की गई दूरी पूरा जोड़िए, आप आएगा बच्चों एक सौ पचासी जोड़कर, और यहाँ आठवें घंटे के अंत तक पूरी दूरी जोड़िए कितना होगा? 210। इन्हीं का अंतर चाहिए, अंतर चाहिए। तो आप 210 में से 185 क्या कर देंगे? माइनस कर देंगे, कितना आएगा? 25 आ रहा है बच्चों। ये आपका आंसर है। आठवें घंटे के अंत तक ए तथा बी के द्वारा तय की गई दूरियों में अंतर आ गया 25 का। क्लियर हो गया? सबको आ रहा है समझ में? आइए, आपका चौथे नंबर का सवाल है, किस घंटे के अंत में ए तथा बी के बीच की दूरी अधिकतम रही है? देखिए, अगर हम बात करें, हर एक बच्चा देखेगा ए और बी की, थोड़ा छोटा कर लें, देखिएगा, अगर मैं बात करूँ ए और बी की, तो पहला घंटा ध्यान दीजिएगा, दूसरा घंटा, तीसरा घंटा, चौथा घंटा, पांचवा घंटा, छठा घंटा, ध्यान से देखिए ऑप्शन में कितने दिए गए हैं? दो, तीन, चार, पांच, पांच, पांच घंटे तक केवल उठाइए। तो देखिए पहले घंटे में ए कितनी दूरी तय करेगा? बीस का, और बी कितनी दूरी? पच्चीस। सही है। अब दूसरे घंटे के अंत तक कितनी दूरी तय होगी ए द्वारा? पचास, ये पूरा, ये पूरा ऐड होगा। और दूसरे घंटे के अंत तक बी द्वारा तय की गई दूरी क्या होगी? पैंसठ। तो यहाँ लिखेंगे पचास और यहाँ क्या लिखेंगे? पैंसठ। हर एक बच्चा देखे। अब तीसरे घंटे के अंत तक ए कितनी दूरी तय कर लेगा बताइएगा? पचास, बीस, सत्तर। और बी कितनी दूरी तय कर लेगा? पैंसठ और पैंतीस, ये हो गया सत्तर और ये सौ किलोमीटर की दूरी तय कर लेगा। अब देखिए चौथे घंटे के अंत तक अगर हम बात करें तो ये पूरी दूरी जोड़नी पड़ेगी, तो पैंसठ और पंद्रह कितना हो गया बताइए? यहाँ तक पैंसठ हो चुका है, पंद्रह और जोड़ेंगे तो ध्यान से देखिएगा, ये दूरी, सॉरी ए कितनी दूरी तय किया है? आ, ये हो गया था, एक मिनट मुझे देख लेने दीजिए। ए की बात करें तो ये सत्तर हो चुका है, सत्तर में ये पंद्रह जोड़ेंगे तो कितना होगा आपका? पचासी। ये दूरी तय किया पचासी, आ रहा है समझ में? चार घंटे के अंत तक ए द्वारा तय की गई दूरी हो गई पचासी। और अगर मैं बी की बात करूँ तो पच्चीस और जुड़ जाएगा चार घंटे के अंत तक में, तो ये दूरी कितनी हो जाएगी? एक सौ पच्चीस की।
अब देखिए, पाँचवें घंटे के अंत तक अगर मैं बात करूँ तो कितनी दूरी तय होगी? ए द्वारा पचासी और पच्चीस, कितना हो गया? 110 और ये जो बी है, ये कितनी दूरी तय करेगा? 125 और ये 35 और ऐड होगा उसमें। पाँचवें घंटे में 35 किलोमीटर की जो दूरी तय हुई है, वो भी ऐड होगा। तो यहाँ तक हो चुका है 125 125 में ये 35 जुड़ेगा तो क्या होगा? 160 हो जाएगा। तो ध्यान से देखिए, यही चार ऑप्शन दिए गए हैं। दूसरा घंटा, तीसरा घंटा, चौथा घंटा और पांचवा घंटा। इसी में हमें चेक करना है, हर एक बच्चा देखे। तो हमने दूसरे घंटे के अंत तक कितनी दूरी ए और बी तय कर लिए वो लिख दिया है। तीसरे घंटे के अंत तक दोनों कितनी दूरी तय करेंगे वो लिखा है। चौथे घंटे के अंत तक दोनों कितनी दूरी तय करेंगे वो लिखा है। और पाँचवें घंटे के अंत तक दोनों कितनी दूरी तय करेंगे वो भी लिख दिया है। अब इसी में अंतर देखना है। तो यहाँ का अंतर अगर देखा जाए, ध्यान से देखिए, यहाँ का अंतर अगर देखा जाए तो कितना आ रहा है? पंद्रह, सॉरी, पाँच का आ रहा है। हर एक बच्चा देखेगा, पाँच का आ गया। यहाँ का अंतर देखा जाए तो कितना आ रहा है? पंद्रह का आ रहा है। यहाँ का अंतर देखा जाए तो कितना आ रहा है? तीस का आ रहा है। यहाँ का अंतर देखा जाए तो कितना आ रहा है? ये चालीस का आ रहा है। और यहाँ का अंतर देखा जाए तो कितना आ रहा है? पचास का आ रहा है। तो मेरे बच्चों, सबसे बड़ा अंतर जो दिखाई दे रहा है वो पाँचवें पाँचवें घंटे के अंत में है। ध्यान से देखिए, पाँचवें घंटे के अंत तक ए 110 किलोमीटर की दूरी तय कर लेगा और बी 160 किलोमीटर की दूरी तय कर लेगा और अंतर क्या आ रहा है? 50 का। अंतर कितने का आ रहा है? 50 का। किस घंटे के अंत में अगर बात कर रहा है तो पूरी दूरी उठानी पड़ेगी ना आपकी। केवल हम पांचवा घंटा तो नहीं देख सकते ना यहाँ पर, केवल पांचवा घंटा नहीं देख सकते हम। ठीक है, क्लियर है? अगर ये बोलता अंत वाली बात ना लगाता, पाँचवें घंटे में उनकी दूरियों में अंतर पूछता। पाँचवें घंटे के अंत लगा दिया है, इसलिए शुरू से अंत तक वहाँ पर पहुँचेंगे, सारी दूरियों को ऐड करेंगे। दूरी कब ऐड नहीं होती? जब केवल ये पूछता कि पाँचवें घंटे में अंतर बताइए, तो पाँचवें घंटे में अंतर फिर हम क्या बताते? बताइए दस का। अगर ये पूछता पाँचवें घंटे में अंतर बताइए, यहाँ बोला है किस घंटे के अंत तक, यानी कि शुरू से अंत तक की दूरी आपको उठानी है। क्लियर हो गया? आ गया समझ में? चलिए अब सातवें नंबर का सवाल है। रात में फिर आकर इसको कंप्लीट करा दूँगा, एक ही घंटे की क्लास लूँगा, रात में कंप्लीट ये हो जाएगा। चलिए ध्यान से देखिएगा। पाँच शहरों ए बी सी डी और ई के शहरवासियों की फ़िल्म देखने की आदतों का एक सर्वेक्षण नीचे दिया गया है। शहर पाँच है, ए बी सी डी ई। पहला कॉलम प्रत्येक शहर में उन दर्शकों का प्रतिशत देता है, ध्यान रखिएगा, जो एक सप्ताह में दो से कम फ़िल्में देखते हैं। ये देखिए पहला कॉलम है, हर एक बच्चा देखिए, उन दर्शकों का प्रतिशत देता है जो एक सप्ताह में, एक सप्ताह में दो से कम फ़िल्में देखते हैं। ध्यान से देखिएगा। तो पहले प्रकार के जो जो आपके विजिटर्स है, दर्शक हैं, ध्यान से देखिएगा, वो क्या करते हैं, जो पहले प्रकार के व्यूअर हैं, वो दो से कम फ़िल्में देखते हैं, दो से कम फ़िल्में देखते हैं, हर एक बच्चा देखेगा ध्यान से। तो उनका प्रतिशत दिया हुआ है, सिटी ए में 60 परसेंट लोग ऐसे हैं जो दो से कम फ़िल्में देखते हैं, सिटी बी में 20 परसेंट लोग ऐसे हैं जो दो से कम फ़िल्में देखते हैं, सिटी सी में, सिटी सी में आपके पचासी परसेंट लोग ऐसे हैं जो दो से कम फ़िल्में देखते हैं। और आगे बोला है इसी प्रकार से डी और ई में भी। और ये जो दूसरा वाला कॉलम है, ये वाला, उन दर्शकों की कुल संख्या देता है जो प्रति सप्ताह दो या दो से अधिक फ़िल्में देखते हैं। यहाँ पर यह प्रतिशत नहीं है। अब यहाँ पर यह बोला गया है कि सिटी ए के 2400 लोग दो या दो से अधिक फ़िल्म देखते हैं। सिटी बी के 3000 लोग दो या दो से अधिक फ़िल्में देखते हैं। सिटी सी के आपके 2400 लोग हैं जो दो या दो से अधिक फ़िल्में देखते हैं। तो ये परसेंटेज है और ये रियल संख्या है। आ रही है बात समझ में? अगर ये बोला जाए कि 60 परसेंट लोग सिटी ए के दो से कम फ़िल्में देखते हैं तो निश्चित रूप से 40 परसेंट लोग जो होंगे, अगर प्रतिशत में बात की जाए 40 प्रतिशत लोग ऐसे होंगे जो दो या दो से अधिक फ़िल्में देखते हैं और उन्हीं की यहाँ पर संख्या लिख रखा है। यहाँ पर प्रतिशत है पहले कॉलम में, उन लोगों का, उन व्यूअर्स का, उन लोगों का प्रतिशत है जो दो से कम फ़िल्में देखते हैं। तो ये हो गया आपका सिटी ए में 60 परसेंट लोग ऐसे हैं जो दो से कम फ़िल्म देखते हैं, तो 40 परसेंट ऐसे होंगे जो दो से ज़्यादा फ़िल्में देखते हैं। आ रही बात समझ में? क्लियर है? दो से ज़्यादा फ़िल्में देखते हैं। कोई डाउट हो तो बताइएगा। तो 40 परसेंट ही किसके बराबर होगा? 2400 के बराबर होगा। 20 परसेंट अगर दो से कम फ़िल्में देखते हैं तो 80 परसेंट दो या दो से अधिक फ़िल्में देखेंगे तो वो किसके बराबर होगा? 80 परसेंट, तीन हज़ार रुपए के बराबर होगा। सारी चीजें डेटा क्लियर हो गया, आपको समझ में आ गया। अब आइए प्रश्नों का उत्तर देते हैं। शहर सी में कितने दर्शक सप्ताह में दो से कम फ़िल्में देखते हैं? यहाँ पर दो से कम, करेक्शन कर लीजिएगा, हर एक बच्चा देखिए। शहर सी की बात कर रहा है तो कितने दर्शक सप्ताह में दो से कम फ़िल्में देखते हैं? हर एक बच्चा देखेगा। सी की आइए बात करते हैं। तो पचासी परसेंट ऐसे हैं जो दो से कम फ़िल्में देखते हैं। तो मेरे बच्चों इनकी संख्या कैसे पता चलेगी? रिलेट करना पड़ेगा 2400 से। ये 2400 ऐसे लोग हैं जो कॉलम दो में दिए गए हैं जो दो या दो से अधिक फ़िल्में देखते हैं। तो अगर पचासी परसेंट दो से कम फ़िल्में देखते हैं तो पंद्रह परसेंट क्या होंगे जो दो से अधिक फ़िल्में देखते हैं? तो दो से अधिक दो से अधिक फ़िल्में देखने वालों का, एक मिनट बच्चों, हाँ सर क्लास ले रहा हूँ, क्लियर है? दो से अधिक फ़िल्में देखने वालों का प्रतिशत क्या होगा? हंड्रेड परसेंट टोटल होंगे, उसमें से आप एट्टी फाइव परसेंट जो दो से कम फ़िल्में देखने वाले हैं उनको घटा दीजिए, कितना आएगा? पंद्रह परसेंट। यहाँ पर दो से अधिक, दो से अधिक या दो के बराबर या दो, दो से अधिक या दो फ़िल्में देखने वालों का प्रतिशत पंद्रह परसेंट आ गया। मेरे बच्चों यही पंद्रह परसेंट ध्यान से देखिएगा किसके बराबर होगा? चौबीस सौ के हर एक बच्चा देखेगा, ये पंद्रह परसेंट ही तो चौबीस सौ के बराबर है। तो आपसे पूछा गया पचासी परसेंट की वैल्यू, ध्यान से देखिएगा। तो अगर मैं यहाँ तीन से भाग कर दूँ तो ये पाँच परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी बताइएगा। तीन से यहाँ भी भाग हो जाएगा तो कितना? आठ सौ। आ रहा है समझ में? कोई डाउट है कि कोई डाउट है? नहीं डाउट है। चलिए तो अब पचासी परसेंट की वैल्यू चाहिए तो इसमें सत्रह का गुणा करेंगे तो सत्रह का गुणा यहाँ भी हो जाएगा, तो मेरे बच्चों ये आ जाएगा एक सौ छत्तीस के आगे डबल ज़ीरो। इतने दर्शक ऐसे हैं जो आपके क्या करते हैं बताइए, दो या दो से कम फ़िल्म देखते हैं। आ गया समझ में? दो या दो से कम फ़िल्म देख, सॉरी दो से कम फ़िल्म देखते हैं, दो से कम फ़िल्म देखते हैं। क्लियर हो गया? यह है तेरह हजार छह सौ लोग, यानी कि आपको पचासी परसेंट की वैल्यू चाहिए थी। आप ऐसे भी लिख सकते थे पंद्रह परसेंट बराबर चौबीस सौ के तो पचासी परसेंट किसके बराबर, तो अपना एक एक नियम नॉर्मली लगा सकते थे। ये तो शॉर्ट कैलकुलेशन के लिए मैंने इस तरीके से लगा दिया है। हाँ, शॉर्ट कैलकुलेशन के लिए, कैलकुलेशन के लिए हमने ये सिस्टम लगा दिया, बाकी समझ में आपको आ गया होगा, सही है। यानी कि कुल मिला के पचासी परसेंट की, एटी फाइव परसेंट की आपको वैल्यू निकालनी है। अब आ जाइएगा आगे, किस शहर में दर्शकों की संख्या न्यूनतम है, ये आपसे पूछा गया है। हर एक बच्चा देखे किस शहर में दर्शकों की संख्या न्यूनतम है। तो यहाँ पर क्लास ले रहा हूँ मैं, कौन जल्दी बताइए, क्लास ले रहा हूँ, बोलिए। नहीं अभी नहीं, चलिए क्लियर है। किस शहर में दर्शकों की संख्या न्यूनतम होगी, तो दर्शकों की कुल संख्या निकालनी पड़ेगी। मेरे बच्चों देखिए, दर्शकों की कुल संख्या हंड्रेड परसेंट है, तो अगर मैं ई की बात करूँ, ध्यान से देखिए, अगर मैं ई की बात करूँ या सारे दर्शकों की संख्या यही निकाल के दिखा देता हूँ। देखिए साठ परसेंट आपका ऐसे लोग हैं जो दो से कम फ़िल्म देखते हैं, तो चालीस परसेंट ऐसे होंगे जो आपके दो या दो से अधिक फ़िल्म देखते हैं। तो चालीस परसेंट किसके इक्विवेलेंट हो जाएगा बताएँगे आप?
चौबीस सौ के। ध्यान से देखिए, हर एक बच्चा देखे, चालीस परसेंट किसके बराबर हो जाएगा? चौबीस सौ के। तो मेरे बच्चों सौ परसेंट की वैल्यू चाहिए तो एक परसेंट किसके बराबर? इसी से कटा लीजिए, सीधे सीधे बताइएगा साठ के बराबर होगा। तो ये सौ परसेंट यानी कि दर्शकों की कुल संख्या किसके बराबर होगी? छह हज़ार के बराबर होगी। हर एक बच्चा देखेगा, यानी कि ए में कुल कितने लोग हो गए? छह हज़ार लोग हो गए। हर एक बच्चा देखे, ए वैसे बोला नहीं गया है फिर भी निकाला है मैंने। अब देखिए बी की बात करते हैं तो 20 परसेंट लोग ऐसे हैं जो आपके दो से कम फ़िल्में देखते हैं। 80 परसेंट लोग निश्चित रूप से क्या करेंगे बताइए? दो या दो से अधिक फ़िल्में देखेंगे और इनकी संख्या कितनी है? तीन हज़ार। तो बच्चों सौ परसेंट की अगर वैल्यू निकाली जाए तो क्या हो जाएगा? तीन हज़ार बटा में अस्सी गुणे सौ कितना आएगा? तीन हज़ार सात सौ पचास। ये बी की बात हो गई, ये बी की बात हो गई। अब मैं बात करूँगा सी की, ध्यान से देखिए। तो सी में पचासी परसेंट लोग हैं जो आपके दो से कम फ़िल्में देखते हैं, तो पंद्रह परसेंट लोग दो या दो से अधिक फ़िल्में देखेंगे। तो ये पंद्रह परसेंट किसके इक्विवेलेंट हो जाएगा बताइएगा? चौबीस सौ के। तो बच्चों सौ परसेंट की वैल्यू अगर निकाली जाए तो चौबीस सौ बटा में पंद्रह और गुणे सौ हो जाएगा, कितना आएगा? सोलह हज़ार आ रहा है, हर एक बच्चा देखेगा। तो सी में कुल सोलह हज़ार लोग हैं। सी में कितने हैं? सोलह हज़ार लोग हैं, हर एक बच्चा देखे। अगर मैं बात करूँ डी की, डी की अगर बात की जाए, ये शहरों की बात कर रहा हूँ, ये ऑप्शन नहीं है, शहरों की बात हो रही है, ठीक है। City A, city B, city C, city D की बात हो रही है। तो इसमें क्या कर लें, ध्यान से देखिएगा, हर एक बच्चा देखेगा। डी की बात करें तो 55 परसेंट लोग दो से कम फ़िल्में देखते हैं, तो 45 परसेंट लोग दो या दो से अधिक फ़िल्में देखेंगे। ये किसके बराबर? सत्ताईस सौ के। तो इसी तरह से 100 परसेंट इसका निकालेंगे तो कितना आएगा? सत्ताईस सौ बटा में पैंतालीस गुणे सौ, कितना आ रहा है? छह हज़ार आ रहा है। ध्यान से देखिएगा, छह हज़ार लोग सिटी डी में हैं। अब अगर मैं बात करूँ ई की बात कर लूँ, ई की बात करूँ तो देखिए पचहत्तर परसेंट लोग दो से कम फ़िल्में देखते हैं, तो 25 परसेंट लोग क्या करेंगे? दो या दो से अधिक फ़िल्में देखेंगे। तो ये 25 परसेंट ध्यान से देखिएगा, 25 परसेंट किसके बराबर? 8000 के। तो मेरे बच्चों 100 परसेंट किसके बराबर? चार गुना करेंगे तो किसके बताइए? बत्तीस हजार के। सही है, बत्तीस हजार हो यहाँ पर, बत्तीस हजार, ठीक है। तो सबसे ज्यादा दर्शक किसमें दिखाई दे रहे हैं बताइए? सबसे ज्यादा दर्शक आपके ई में दिखाई दे रहे हैं, तो आंसर क्या होगा?
सिटी ई सबसे ज़्यादा दर्शक ई में दिखाई दिए हैं तो आंसर होगा सिटी ई। क्या पूछा है? न्यूनतम बेटा पूछा है, सॉरी न्यूनतम पूछा है तो सबसे न्यूनतम किसमें है? इधर है 6000, इधर है आपका सैंतीस सौ पचास, तो बी में। ध्यान से देखिए किसमें है? बी में। सबसे न्यूनतम किसमें है? बी में। हर एक बच्चा देखेगा सिटी बी न्यूनतम। मैक्सिमम पूछता तो मैक्सिमम में आपको क्या दिखाई दिया है? आपको मैक्सिमम में ई दिखाई दिया है। सबसे मैक्सिमम दर्शक किसमें थे? ई में, बत्तीस हजार आए थे। और सबसे मिनिमम दर्शक सैंतीस सौ पचास किसमें है? किसमें है? बी में। देखिए आपका जो पीईटी का एग्जाम होगा वो उसमें टाइम पर्याप्त मिलेगा, इसलिए बहुत हड़बड़ी नहीं मचानी है, आराम आराम से अच्छे से कैलकुलेट करके आंसर देना है, क्योंकि ह्यूमन एरर नहीं होना चाहिए। ह्यूमन एरर हुआ इसका मतलब आप अपना पैर कुल्हाड़ी पे मार रहे हैं, समझिए बात को, इसलिए आराम से आंसर देना है। सवाल बड़ा नहीं है, सवाल बहुत छोटा है, आराम से आप आंसर दे सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। सही है। अब देखिएगा, हर एक बच्चा देखिए, तीसरे नंबर के क्वेश्चन पे आइए। किसी भी शहर में फ़िल्म दर्शकों की अधिकतम संख्या बताइए। लीजिए, फ़िल्म दर्शकों की अधिकतम संख्या पूछा गया है तो क्या आया था? बत्तीस हज़ार। अभी अभी निकाला था हमने ई में, तो यही आपका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। ई में फ़िल्म दर्शकों की संख्या अभी पिछले सवाल में हमने निकाला था, सबसे ज़्यादा आया था बत्तीस हज़ार, तो इस प्रश्न का ये उत्तर हो गया। एक बार में आंसर आ गया। आइए चौथे नंबर का सवाल है, पूछा गया कौन से दो शहरों में दर्शकों की संख्या समान है? हर एक बच्चा देखेगा कौन से दो शहरों में दर्शकों की संख्या समान है। तो ए में छह हज़ार है और डी में भी क्या है? छह हज़ार है। तो एक बार निकाल लिया तो आगे के दो प्रश्नों का उत्तर मिल गया। ए में भी दर्शकों की संख्या छह हज़ार है और डी में भी दर्शकों की संख्या क्या है? छह हज़ार है। तो एक आपने क्लियर किया क्वेश्चन, तो उसके आधार पर दो आगे और क्वेश्चन क्लियर हो गए। तो आंसर क्या होगा इसका? ए और डी। डी वाला ऑप्शन सही है, डी और ए। छह छह हजार है बच्चों, इसमें भी छह हजार है, इसमें भी छह हजार है टोटल व्यूअर्स आपके, और डी में भी कितने हैं? छह हजार है। आ रहा है समझ में? क्लियर हो गया? कोई डाउट तो नहीं? चलिए आइए अगला सवाल है हमारा, हर एक बच्चा ज़िम्मेदारी से देखेगा, सभी लोग ध्यान दीजिए। देखिए जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे आप उतना फायदा रहेगा। आइए चलिए ध्यान से देखिएगा। वर्षों में, हजारों में निर्मित पाँच प्रकार ए से ई के खिलौनों की संख्या नीचे दी गई है। तालिका का अध्ययन करें और निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दें। देखिए टाइप यहाँ पर A B C D E लिखा है, खिलौनों का ये टाइप है और ये ईयर है, वर्ष है, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006। तो 2002 में टाइप ए प्रकार के खिलौनों की संख्या कितनी तैयार हुई? 200।
टाइप बी में डेढ़ सौ, टाइप सी में अठहत्तर, टाइप डी में नब्बे, टाइप ई में पैंसठ। तो दो सौ हज़ार हो गया ये ये डेढ़ सौ हज़ार हो गया, अठहत्तर हज़ार हो गया, नब्बे हज़ार हो गया, पैंसठ हज़ार हो गया, क्योंकि खिलौनों की संख्या किसमें है? हज़ार में है। खिलौनों की संख्या किसमें है? हज़ार में। मतलब यहाँ 200 के आगे 200 हज़ार का मतलब क्या हुआ? 200 हज़ार का मतलब क्या हुआ? मेरे बच्चों 200 के आगे आप तीन ज़ीरो लगा देंगे। आया समझ में? 200 के आगे क्या लगा देंगे? तीन ज़ीरो लगा देंगे। तो बच्चों, ये दो लाख हो गया। दो सौ हज़ार का मतलब क्या हो गया? दो लाख हो गया। समझिएगा, डेढ़ सौ हज़ार, उसी तरह से अठहत्तर हज़ार आप समझ ही रहे नब्बे हज़ार, पैंसठ हज़ार हो गया। क्लियर है? अब ये सिस्टम क्लियर। अगर लाख में होता तो 200 लाख होता 200 लाख होता मतलब लाख के लिए आप सीधे सीधे पाँच ज़ीरो लगा देते। आ रही बात समझ में? तो फिर सिस्टम आपका बन जाता। आइए क्वेश्चन देखते हैं। डी प्रकार के खिलौनों के उत्पादन में वर्ष 2003 से 2005 तक लगभग कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? 2003 में डी प्रकार का उत्पादन कितना है? 100 बताइएगा, 105 हजार। और 2005 की बात करें तो 2005 में डी प्रकार का उत्पादन कितना है? एक सौ पच्चीस हजार। तो वृद्धि कितने की हुई? बीस हजार की। तो वृद्धि प्रतिशत चाहिए, तो क्या हो जाएगा? 20 की वृद्धि मेरे बच्चों कितने पे? हमेशा वृद्धि कमी इनिशियल वैल्यू पे ली जाती है, प्रारंभिक मान पे लिया जाता है। तो 2003 आपका प्रारंभिक मान देता है, तो 20 की वृद्धि कितने पे? 105 पे। और मेरे बच्चों गुणे 100 हो जाएगा। हर एक बच्चा देखेगा, कटा के सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा? 19.04 आ रहा है प्रतिशत में, मतलब आंसर क्या होगा? लगभग में 19 प्रतिशत होगा। सही है, ये आपका आंसर हो जाएगा। आप कहेंगे सर ये 2004 कहाँ गया? तो 2004 से थोड़ी मतलब होगा। 2003 से 2005 तक लगभग कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? तो तीन में खिलौनों का उत्पादन 105,000 था और आपका 2005 की अब बात करेंगे, बीच में ये आपका 2004 गायब करना है, तो 2003 इनिशियल हो गया 105 और 2005 आपका फाइनल हो गया 125। वृद्धि कितने की? 20 की। तो वृद्धि प्रतिशत चाहिए तो 20 बटा में 105 गुणे 100 हो गया, यानी कि 19.04 प्रतिशत हो गया। क्लियर है? आ रही है बात समझ में? चलिए आइए अब इसके बाद दूसरे नंबर के सवाल पे आते हैं। ए प्रकार के खिलौनों के उत्पादन में वर्ष 2002 से 2004 तक कितने प्रतिशत की कमी हुई? 2002 यहाँ है, 2004 यहाँ है, 2003 से कोई मतलब नहीं। आपका ए प्रकार का खिलौना दिखाई दे रहा है 2002 में कितना है? 200 है।
और 2004 में कितना है? 180 है। साफ़ आंकड़े इस टेबल के माध्यम से, इस तालिका के माध्यम से आपकी आँखों में धस रहे होंगे, समझ में आ रहा होगा। 2002 में जो आपका टाइप ए प्रकार के खिलौने हैं, उनका उत्पादन 200 है और जो आपके 2004 में टाइप ए प्रकार के खिलौने हैं, उत्पादन में कमी आई है 180 हो गया है। तो इसी कमी को आपसे आपसे पूछा गया है कि प्रतिशत में बताइए। तो कमी प्रतिशत तो कितने की मेरे बच्चों कमी हुई है बताइएगा। 20 की कमी हुई है और किस पर किस पर? 200 पे 200 से ये 180 हुआ है ना तो बताइएगा किस पर कमी हुई है? 200 पे। तो 20 बटा में 200 गुणे 100 कितना आएगा? यह आ गया 10 प्रतिशत। कितने की कमी हो गई? 10 प्रतिशत की कमी हो गई। हर एक बच्चा देखेगा ज़िम्मेदारी के साथ। क्लियर है? आ रही है बात समझ में? जरा मैं आपके कमेंट लेना चाहूँगा आप लोगों के। चलिए। डीआई वाला पीडीएफ कल डाल दिया गया है टेलीग्राम पे। डीआई का पीडीएफ कल डाला गया है, मैंने खुद डाला है डीआई का, उसमें लिखा है मैंने आ, ये टैबुलेशन पीईटी लिखा है या पीईटी टैबुलेशन ऐसे लिखा हुआ है। तो टैबुलेशन सर्च करेंगे तो मिल जाएगा। चलिए दस परसेंट काफ़ी सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं। शिवानी वर्मा, गायत्री यादव, रोमांटिक राज, हरि ओम पटेल, चलिए बढ़िया है। निधि त्रिपाठी, काफ़ी सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं। रीता यादव, बहुत बढ़िया। गायत्री, गुड, चलिए। रोहित कुमार, अमन भारद्वाज, काफ़ी सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं। शिवानी वर्मा, बहुत बढ़िया, चलिए। नामवर सिंह, हरिओम पटेल, चलिए बहुत बढ़िया। रंजीत, आपकी पहली क्लास है, कहाँ थे आप रंजीत? रीता यादव, चलिए बहुत बढ़िया। अब आइए, तीसरे नंबर के सवाल पे आते हैं। वर्ष 2005 से 2006 तक सभी प्रकार के खिलौनों का उत्पादन लगभग कितने प्रतिशत बढ़ा? तो 2005 और 2006 की बात करनी है तो सभी प्रकार के खिलौनों का उत्पादन कितने प्रतिशत बढ़ा? तो 2005 में कुल कितने खिलौनों का उत्पादन हुआ जोड़कर पता चलेगा? कैसे पता चलेगा? जोड़कर, ध्यान से देखिए, जोड़ेंगे तो कितना आएगा? 675 जोड़ लीजिएगा आप लोग एक बार 675 आएगा और 2006 के सभी खिलौनों को जोड़ेंगे तो ये कितना आएगा? 750। देख लीजिए 2005 में हर प्रकार के खिलौनों की कुल संख्या 675 आ रही है और 2006 में सभी प्रकार के खिलौनों की कुल संख्या जो आ रही है वो 750 आ रही है। तो वृद्धि हुई है कि नहीं? 2005 की तुलना में 2006 में वृद्धि हुई है कि नहीं? तो वही चाहिए हमें वृद्धि प्रतिशत। वृद्धि प्रतिशत कितने की वृद्धि हुई है बताइए? 75 की वृद्धि हुई है और कितने पे? इनिशियल से ही हमेशा कंपेयर करेंगे, किस पे बच्चे? 675 पे वृद्धि हुई है। तो नीचे लिखेंगे 675 और गुणे 100 कितना आएगा?
ग्यारह दशमलव एक एक आ रहा है मतलब ग्यारह परसेंट, ये आपका आंसर है। सही है? हर एक बच्चा देखेगा, कोई डाउट हो तो बताइएगा। है, क्लियर है? आइए चलिए देखिए, अब इसके बाद आपका अगला सवाल है चौथा, दिए गए वर्षों में बी प्रकार के खिलौनों की औसत संख्या सी प्रकार के खिलौनों की औसत संख्या के बीच अंतर बताइए हज़ार में। कौन सा वर्ष है? दिए गए वर्षों में बी प्रकार के खिलौनों की औसत संख्या, देखिए सभी वर्षों में लेना है बी प्रकार के खिलौनों की औसत संख्या, इसका एवरेज लेना है और किस प्रकार के? सी प्रकार के, इसका एवरेज लेना है और दोनों के एवरेज का क्या ले लेना है? अंतर ले लेना है। दोनों के एवरेज का क्या लेना है? अंतर लेना है। हर एक बच्चा ध्यान दे, हर एक बच्चा ध्यान दे। दूसरी चीज हम क्या कर सकते हैं, हम देख रहे हैं कि ये इधर से सारी राशियाँ बड़ी हैं तो इसमें से घटा दें, डायरेक्ट घटा दें और जो भी अंतर आए उसको जोड़कर हम पाँच से क्या कर दें, भाग कर दें, ये भी काम हो सकता है। तो बी का औसत हम अलग अलग निकालते हैं, यही मेरे पीटी वाले बच्चों को समझ में आएगा। क्या होगा, 150, 180, 175, फिर 160, 185 और बटा में क्या, पाँच। कैलकुलेट करके बताइए कितना आ रहा है। ये आ गया मेरे बच्चों 170। अब सी प्रकार के खिलौनों का औसत क्या हो जाएगा बताइएगा, अठहत्तर, बोलिए सौ, बानवे, एक सौ बीस, एक सौ तीस और बटा पांच, कितना आ रहा है, एक सौ चार आ गया। अंतर मेरे बच्चों चाहिए तो 170 में से 104 घटा देंगे तो कितना आएगा, 60। ये आपका अंतर आ गया। हो गया ये सिस्टम, देख लीजिएगा। एक तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका क्या है, ध्यान से देखिएगा। अगर हम ये 170 104 ना उठाए होते, इसमें से इसको हम सीधे इसमें से घटाए होते तो क्या होता, पाँच तो हमारा सीधे सीधे आपका हर हो जाता दोनों का, तो क्या होता, सीधे आपके नंबर्स घटते और पाँच से क्या हो जाता, डिवाइड हो जाता। वही चीज हम यहाँ भी कर सकते हैं। हम 150 78 का अंतर लें, पैंसठ आ गया, ध्यान से देखिएगा, इधर अंतर कितना आ गया पैंसठ, कलर चेंज कर लें, इधर अंतर कितना आ गया पैंसठ, फिर इसका अंतर लेते कितना आता अस्सी, इसका अंतर लेते तो कितना आता तिरासी आता, इसका अंतर लेते तो कितना आता चालीस, इसका अंतर लेते तो कितना आता, ये हो गया आपका पचपन। अब इन सबको जोड़कर भी हम भाग दे देते पाँच से तो वही आंसर आता। देखिएगा, अगर हम पैंसठ, अस्सी, तिरासी, चालीस, पचपन को जोड़कर भी पाँच से भाग देते तो भी यही आंसर आएगा, छाछठ करके देख लीजिएगा, करके देख लीजिएगा, आएगा यही। क्लियर है सारे बच्चों को, आना यही है। चौसठ आ रहा है, बच्चे बोल रहे हैं छाछठ आया है, रोहित कुमार का चौसठ आया है, जरा कैलकुलेट कर लीजिए। चौसठ आंसर में है ही नहीं मेरे बच्चे, गलत बोल रहे हैं आप। इधर उधर कभी कभी हो जाता है, जोड़ने में गड़बड़ी, कोई बात नहीं। यहाँ का जो अंतर है वो 72 है। यहाँ ये गलती है हाँ इसको सुधार सकते हैं। कितना है? 72 है। 72 हर एक बच्चा देखेगा। क्लियर है? ऐसे भी हो जाएगा, आएगा छाछठी आएगा छाछठी, हर एक बच्चा देखेगा। क्लियर है? अब देखिए, अब देखिएगा, अब इसके बाद है आपका अगला सवाल। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आ जाइए, नौवें नंबर का सवाल ध्यान से देखिएगा, ज़िम्मेदारी के साथ सभी लोग देखेंगे। देखिए, नीचे दी गई तालिका में छह विभिन्न राज्यों में दूध की कुल बिक्री को प्रतिशत में दर्शाया गया है। प्रत्येक राज्य में केवल दो दूध विक्रेता ए तथा बी दूध बेचते हैं। नीचे दी गई तालिका में प्रत्येक राज्य में दूध की बिक्री के प्रतिशत में विक्रेता ए द्वारा की गई बिक्री को दर्शाती है। बोला गया नीचे दी गई तालिका प्रत्येक राज्य में दूध की बिक्री के प्रतिशत में विक्रेता ए के द्वारा की गई बिक्री को दर्शाती है। ठीक है, सही है। दूध की कुल बिक्री दो लाख लीटर है, ध्यान से देखिएगा। तो आपसे पूछा गया है प्रश्न, पहले मैं समझा दूँ, यह अलग अलग आपके कितने राज्य हैं? छह राज छह राज्य हैं P Q R S T U दूध की बिक्री, देखिए, सभी इन छह राज्यों में कुल मिला के दो लाख लीटर दूध आपके, आपकी बिक्री होती है, इसको समझना पड़ेगा। इन छह राज्यों में कुल मिलाकर दो लाख लीटर दूध की बिक्री होती है। उस दो लाख लीटर का चौबीस परसेंट राज्य पी में बिक्री होती है, दो लाख का दस परसेंट क्यू में बिक्री होती है, दो लाख का सत्रह परसेंट are में बिक्री होती है, दो लाख का तेरह परसेंट एस में बिक्री होती है, दो लाख का बाईस परसेंट टी में बिक्री होती है, दो लाख का चौदह परसेंट राज्य यू में बिक्री होती है। अब सुनिएगा, और राज्य पी में दो लाख का चौबीस परसेंट बिक्री हुई है तो जितनी भी बिक्री हुई है उसका पैंसठ परसेंट बिक्री कौन करता है? ए करता है। दो ही विक्रेता है ए और बी। तो राज्य पी में जितनी भी बिक्री हुई है, दो लाख का चौबीस परसेंट बिक्री हुई है, क्लियर है। तो उसमें से जितनी बिक्री हुई है उसका पैंसठ परसेंट अकेले ए करता है, तो पैंतीस परसेंट कौन करेगा? बी करेगा। अगर मैं राज्य क्यू की बात कर लूँ तो क्यू में जितनी बिक्री हुई है, कितनी हुई है? दो लाख का दस परसेंट बिक्री हुई है, उसका अस्सी परसेंट जितनी भी बिक्री हुई है उसका अस्सी परसेंट ए द्वारा बेचा जाता है, तो उसका बीस परसेंट किसके द्वारा बेचा जाएगा? बी द्वारा बेचा जाएगा। यही आपके इस डेटा का मतलब हुआ जो इस टेबल में दिया गया है। क्लियर हो गया? आ गया समझ में? आइए प्रश्नों का उत्तर देते हैं।
दिए गए सभी राज्यों में विक्रेता ए द्वारा राज्य टी में दूध की बिक्री कितनी थी? मतलब ये कहना चाहता है विक्रेता ए द्वारा राज्य टी में दूध की बिक्री कितनी थी, ये कहना चाहता है। ध्यान से देखिए, ये कहना चाहता है विक्रेता ए द्वारा राज्य टी में दूध की बिक्री कितनी थी। टी की बात करें तो दो लाख का 22 परसेंट तो दूध बिका है, हर एक बच्चा देखेगा। दो लाख का दो लाख लीटर इन छह राज्यों में आपका बेचा गया है और उस दो लाख का 22 परसेंट देख लीजिएगा, दो लाख का 22 परसेंट राज्य टी में बिका है, इतना राज्य टी में बिका है और इतने का बच्चों 60 परसेंट, इतने का 60 परसेंट किसने बेचा है? ए ने बेचा है। यही आपसे पूछा गया है कि बताइए ए द्वारा राज्य टी में कितना लीटर दूध बेचा गया, ये आपको बताना है। तो आएगा कितना हल करने पर? छब्बीस चार सौ आ गया ये लीटर में, इतना लीटर बेचा गया है। आ रही बात समझ में? कैलकुलेशन ओरल भी कर सकते थे आराम से बिना किसी प्रॉब्लम के, सही है, कोई डाउट? लेकिन आप लोग पीटी वाले हैं, अगर यही सीजीएल के लिए अलग से क्लास चलाए होते तो हम ये सब कहते कि ओरल निकालो, ओरल। आप देखे होंगे हमारी पुरानी क्लासेस सीजीएल के लिए, हम ऐसे सवालों को कहते हैं ओरल, लेकिन आपको नहीं कहूँगा पीटी वालों को ओरल, आप आराम से लिख लिख के करिए, कोई दिक्कत नहीं आपको, सही है। बाकी ओरल निकालने वाले आराम से निकाल सकते हैं, दो लाख का बाईस परसेंट का साठ परसेंट निकालना कौन सी बड़ी बात है, सही है। आइए हम दूसरे नंबर के सवाल पे आ रहे हैं, हर एक बच्चा देखेगा दूसरे नंबर का क्वेश्चन। राज्य पी तथा क्यू में विक्रेता बी द्वारा की गई दूध की बिक्री तथा राज्य आर तथा टी में विक्रेता ए द्वारा की गई दूध की बिक्री का क्रमशः अनुपात क्या है? हर एक बच्चा देखेगा। अनुपात पूछा गया है पी तथा क्यू में विक्रेता बी द्वारा और आर तथा टी में विक्रेता ए द्वारा दूध की की गई कुल बिक्री में अनुपात। तो देखिएगा बच्चों, जो टोटल सभी राज्यों में दूध आपका बिका है वो दो लाख लीटर है, तो सब में जहाँ भी आप कैलकुलेशन करने जाएँगे हर जगह दो लाख आएगा ही। तो दो लाख को हम क्या मान लें? दो लाख को हम मान लें एम, दो लाख को क्या मान लें एम, पूरा दूध कितना है मान लिया एम है, हर एक बच्चा देखेगा। तो पी और क्यू में बी ने कितना दूध बेचा है ये हमें चाहिए। पी और क्यू ने, पी और क्यू, राज्य पी है और क्यू है, इसमें बी ने कितना दूध बेचा है हमें ये यहाँ लिखना पड़ेगा। तो देखिएगा, मान लिया एम का 24 परसेंट बटा सौ नहीं लिखने जा रहा हूँ, 24 परसेंट को मैं केवल 24 लिख दूँगा, ध्यान दीजिएगा।
एम गुड़े क्या हो गया? चौबीस। और बच्चों देखिए, इसका पैंसठ परसेंट, इसका पैंसठ परसेंट तो ए ने बेचा है तो बच्चों पैंतीस परसेंट कौन बेचेगा? बी बेचेगा तो केवल पैंतीस लिख देंगे, बटा सौ नहीं लिख रहे हैं क्योंकि ये चीज़ बाद में कट जाएगी। और प्लस इसी बी ने क्यू में कितना बेचा है? तो क्यू में, क्यू राज में दूध कितना बेचा गया? पूरे एम का दस परसेंट। ध्यान से देखिए, और इसका अस्सी परसेंट किसने बेचा? ए ने बेचा, तो इसका बीस परसेंट कौन बेचेगा बताइए? बी बी बेचेगा। तो ऊपर बी ने जितना दूध बेचा है वो हमने निकाल के रख दिया। हम दो लाख को लिखने नहीं गए हैं, कितना लंबा फिगर हो जाता और लिखने में। हम देख रहे हैं कि यहाँ पर पी वाले पार्ट में और क्यू वाले पार्ट में, पी और क्यू दोनों पार्ट में दो लाख आएगा, ऊपर दोनों को जोड़ेंगे तो दो लाख दोनों में रहेगा, तो उसी दो लाख को हमने एम बोल दिया, जिससे हमारा कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। तो हम बटा सौ बटा सौ भी नहीं करने जा रहे हैं, ऐसे लिखते तो पूरा क्या लिखते हैं, दो लाख का चौबीस परसेंट यानी कि दो लाख गुणे चौबीस बटा सौ, ये राज्य ए में इतना दूध बिका है और इसका पैंतीस परसेंट बी ने बेचा है, तो पैंतीस बटा सौ करते करते कि नहीं करते। फिर राज्य क्यू की बात करते हैं तो कुल दूध बिका है दो लाख का दस परसेंट यानी कि दो लाख गुणे दस बटा सौ करते हैं, और फिर बी ने कितना बेचा है बीस परसेंट, तो गुणे बीस बटा सौ करते हैं, यानी कि दो लाख और बटा सौ वाली चीज को हमने मिनिमाइज कर दिया, छुपा दिया यहाँ पर। चलिए देखिए, और बटा में अब हम ए की बात करेंगे तो ए ने आर और टी में कितना बेचा, आर और आर और टी की बात कर लेते हैं, आर और टी की बात करते हैं। तो देखिएगा एम का सत्रह परसेंट इतना दूध बिका राज आर में, और ए ने कितना बेचा इसका पचास परसेंट। देखिए अब टी की बात करें तो बच्चों कुल दूध एम है, एम का बाईस परसेंट दूध बिका राज्य टी में, और इसका साठ परसेंट किसने बेचा बताइए, इसका साठ परसेंट बेचा ए ने। अब कटाते हैं, देखिएगा एम से सब एम कट गया, हर एक बच्चा देखेगा एम से सब एम कट गया। और सुनिएगा, गुड़ा उड़ा नहीं करते हैं, पहले कटा लेते हैं। आपको साफ दिखाई दे रहा है बच्चों, ये आपका फिगर जो है पांच से कटता हुआ प्रतीत हो रहा है सब, ये भी पांच से, ये भी पांच से, ये भी पांच से और ये भी पांच से कटेगा। तो हम कटा के थोड़ा छोटा करेंगे तो ये सात आएगा और ये चार आएगा और ये दस आएगा और ये बारह आएगा। अभी ये और किसी से कट रहा है, दो से कटता हुआ दिखाई दे रहा है, तो दो से कटाएंगे तो ये बारह होगा, ये पांच होगा और ये पांच होगा और ये कितना होगा, ग्यारह होगा। आ रहा है समझ में? हर एक बच्चा देखेगा जिम्मेदारी के साथ। अब सुनिए, ऊपर कितना हो गया, बारह साते चौरासी, ये कैलकुलेशन आपको दिमाग में रखना है। और प्लस बीस हो गया। और मैं बच्चों नीचे देखिएगा, सत्रह पचे पचासी। और प्लस ये कितना हो जाएगा? ग्यारह गुड़े बारह, एक सौ बत्तीस हो गया। इसको जोड़ेंगे तो एक सौ चार और ये कितना आ गया? एक सौ, सॉरी, दो सौ सत्रह। दो सौ सत्रह। कैलकुलेशन में यही ध्यान रखना है। आप खुद सोचिए कि जो चीज़ अनयूज्ड थी, बाद में उसको कटना ही था तो उसको हम लिख के अपना क्या करते हैं? पेज ही तो खराब करते हैं, इसलिए ऐसी चीज़ों को लिखने की आवश्यकता नहीं होती है। बात हमारी समझ में आ रही है कि नहीं? तो कैलकुलेशन को शॉर्ट करना आपको सीखना पड़ेगा। ठीक है, अब पता चला कि पूरा लिखने चले तो फिर तो समय बर्बाद हो जाएगा। पीटी के बच्चों के लिए समय तो है, लेकिन अब ये नहीं कि बहुत फर्जी डिटेल लिख के हम समय बर्बाद करें। जहाँ से मिनिमाइज हो सकता है, उतना मिनिमाइज करिए। समय आपका दस दिन का बचा हुआ है तो इधर अपना एक हफ़्ते में फाइनल टच दे दीजिए। डेली आप लोग डीआई, अभी राहुल सर की क्लास लगेगी, डीआई के डेली मैराथन में उस क्वेश्चन सॉल्व करा रहे हैं, ठीक है? तो उसमें आपके टेबल भी है, टेबल के भी क्वेश्चन है और ग्राफ वाले भी क्वेश्चन है, तो उसको प्रॉपर करिए। और मार्केट से जो प्रैक्टिस सेट उठाइए वहाँ से भी सब लगाइए। कुछ मार्केट में ऐसी प्रैक्टिस सेट आई है जिसमें बहुत कठिन कठिन टेबल के क्वेश्चन दिए गए हैं, तो उतना कठिन कभी आएगा नहीं, लेकिन फिर भी एक आध क्वेश्चन मैंने अपने भी उसमें ले रखे हैं कि मैं दिखा दूँ कि बेटा देखो ये ऐसे लगता है लेकिन आता नहीं है। तो वो भी पंद्रह नंबर पे एक हमने एक घटना चक्र का एक आया है, उसमें एक क्वेश्चन दिया है, बच्चे काफी पूछे फोन कर करके, मैसेज कर करके, वो भी सवाल मैंने उठा लिया है, करा दूँगा मैं आपको, तो आपको पता चलेगा। वैसे सवाल तो आएँगे नहीं, लेकिन फिर भी आप एक बार लगा रहेंगे तो ठीक है, कॉन्फिडेंस रहेगा। आइए, सवाल जो है कैलकुलेटिव हो सकते हैं लेकिन डिफिकल्ट नहीं होंगे, याद रखिएगा। डिफिकल्टी लेवल और कैलकुलेशन में दोनों में अंतर होता है। आइए, क्योंकि समय अगर है आपके पास तो कैलकुलेशन भी रहेगी तो भी कोई बात नहीं, आराम से कर लेंगे। अब आइए तीसरे नंबर पे, राज्य क्यू टी तथा एस को मिलाकर हुई दूध की औसत बिक्री द्वारा बनाया जाने वाला केंद्रीय कोण क्या है? हर एक बच्चा देखेगा। क्यू टी एस की आपको औसत बिक्री निकालनी है, हर एक बच्चा देखेगा। Q plus Q T S की औसत बिक्री, देखिए सबका तो दो लाख से ही कंपेयर होगा, तो दो लाख हम पहले क्या कर लें कॉमन, हर एक बच्चा देखिए दो लाख क्या कर लें कॉमन, तो यहाँ पर क्यू में दो लाख का दस परसेंट लिया गया है, फिर देखिए, और टी में दो लाख का बाईस परसेंट लिया गया है, और एस में दो लाख का तेरह परसेंट लिया गया है।
और बटा में क्या कर दें? पाँच। पाँच नहीं सॉरी तीन। तो बच्चों ये दो लाख हो ही गया। हर एक बच्चा देखे। और गुड़े, ये सब जोड़ेंगे कितना होगा? पैंतालीस परसेंट हुआ कि नहीं? तो डायरेक्ट दो लाख का क्या निकाल लीजिए? पैंतालीस परसेंट। पैंतालीस परसेंट हो रहा है तो पैंतालीस परसेंट मतलब पैंतालीस बटा सौ हो गया। और बटा में क्या मेरे बच्चों? तीन। सही है, ये एवरेज आ जाएगा। कैलकुलेट किया जाएगा तो कितना आएगा? बताइए बच्चों, कितना आ गया? जल्दी। और एक काम, इतना कर लिया। हम जानते हैं कि ये जो दो लाख होगा, दो लाख अपने आप में 360 डिग्री होगा। बताइए, दो लाख जो है अपने आप में क्या है? 360 डिग्री है कि नहीं? बोल दीजिए। निश्चित रूप से होगा भाई, कुल जो हमारी बिक्री हुई है वो हमारा किसके बराबर हुआ है? दो लाख के बराबर हुआ है सभी राज्यों में, तो ये 360 डिग्री के बराबर होगा। क्यू टी एस की औसत बिक्री ये आ गई है, हमें इसका केंद्रीय कोण चाहिए तो बच्चों क्या कर देंगे? बस सीधे सीधे यहाँ पर कर देंगे, सीधे आपका हो गया 360 गुड़े, ये कट गया 15 आ गया था, सॉरी हाँ 15, 15 बटा क्या बोलिए कितना आ रहा? बच्चे कटाएँगे, हर एक बच्चा देखे कितना आ गया, 54। सही है, ये देखिए कट गया आराम से, तीन और ये 20 और ये बच्चे कितना 18, 18 तीन चौवन, चौवन डिग्री आ रहा है। ठीक है, ये डायरेक्ट कर दिया हमने, आगे कैलकुलेशन लेके चलने की क्या जरूरत थी। ये आप समझ में आया ये एवरेज वाली बात? भाई देखिए पूरी बिक्री निकाल ली हमने, तीन से भाग किया, एवरेज आ गया। अब इसी एवरेज का केंद्रीय कोण पूछा है, यानी कि डिग्री में कल जैसे हमने बताया था कि त्रिज्यखंडीय कोण या केंद्रीय कोण कैसे निकलता है, तो ध्यान से देखिए हमें डिग्री में बताना है, तो हम जानते हैं पूरा दो लाख का मतलब कितना हो गया, दो लाख अगर दूध की बिक्री हुई है तो वो पूरी वैल्यू 360 डिग्री के क्या होगा, बराबर होगा। तो अगर हम यहाँ 300 ये देख रहे हैं कि दो लाख गुणे पैंतालीस बटा सौ बटा तीन यानी कि पंद्रह बटा दो लाख का पंद्रह बटा सौ आ रहा है, तो दो लाख की जगह अगर हम 360 डिग्री रख दें तो डायरेक्ट इसका केंद्रीय कोण आ जाएगा कि नहीं? बात समझ में आई? डायरेक्ट केंद्रीय कोण आ गया कि नहीं? नहीं तो अगर हम डायरेक्ट ना करते, ये निकालने के बाद एक स्टेप और हमारा बढ़ता, तो इस चीज को मिनिमाइज कर लीजिए। समझ में आया? अगर पूरा करना होगा तो, तो इसको भी आप लीटर में निकालते हैं, फिर दो लाख को 360 के बराबर बोलते हैं, फिर ये जितना लीटर आता है वो कितना डिग्री के बराबर है ये निकालना पड़ता है, ये आपके लिए मुश्किल होता थोड़ा। क्लियर है? आ गया समझ में? चलिए आ रहा है ना सबको समझ में? देखिए काफी सारे बच्चों ने आंसर दिया है।
चलिए आइए देखिए, रात में भी क्लास चलेगी आपकी और मैसेज जाता है आपको कि कब क्लास चलनी है और बाद में भी आप देख सकते हैं, कोई बड़ी बात थोड़ी है। आइए और देखिएगा, अगला सवाल है, राज्य टी में विक्रेता बी द्वारा की गई दूध की बिक्री तथा राज्य आर में तथा एस में मिलाकर हुई दूध की कुल बिक्री में क्या अंतर है? टी में विक्रेता बी द्वारा दूध की की गई बिक्री, तो टी में कुल जो दूध बिका है वो दो लाख का, दो लाख का कितना है? बाईस परसेंट। और बी ने कितना बेचा है? साठ परसेंट जब ए ने बेचा है तो बी ने कितना बेचा है? चालीस परसेंट। चलिए इसको हल करके बताइए कितना आएगा। हर एक बच्चा देखेगा। फिर इसके बाद क्या है? छोड़े रहिए इसको। अब इसके बाद क्या है? दूध की बिक्री तथा राज्य आर तथा एस में मिलाकर हुई दूध की बिक्री में क्या अंतर है? आर और एस की बात करेंगे। आर और एस की अगर बात की जाए तो मिलाकर दूध की कितनी बिक्री होगी? ध्यान से देखिए, दो लाख का, देखिए ये टोटल कितना हो गया मेरे बच्चों मिलाकर? तीस परसेंट हुआ कि नहीं? तो दो लाख का क्या निकाल देंगे? तीस परसेंट। अब देखिए इन्हीं का अंतर लेना है, हर एक बच्चा देखिए अंतर लेना है। यहाँ ये वाली चीज जो होगी वो बड़ी होगी, श्योर है, तो इसमें से इसको घटाएँगे आप, तो घटाने में दो लाख क्या हो जाएगा? कॉमन। हर एक बच्चा देखे समझ में आ रहा है कि नहीं? ये आ गया तीस बटा में सौ और माइनस ये हो गया आपका बाईस बटा सौ और गुणे चालीस बटा सौ। कितना आ रहा है मेरे बच्चों हल करके? हल करिएगा, ये बयालीस चार सौ आ गया समझ में, बयालीस चार सौ आ गया, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं हुई। आप अलग से पूरा कैलकुलेट करके भी घटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अगर इसको कैलकुलेट करें तो वैसे आएगा कितना ये बताइए, कैलकुलेट करेंगे कितना आएगा। बच्चे आंसर भी दिए हैं, बहुत बढ़िया। आनंद यादव, अनुज यादव, कई सारे बच्चों ने आंसर दिया। कितना आएगा? ये आ रहा है बच्चों, ध्यान से देखिए, सत्रह छह सौ आएगा। और ये कितना आ रहा है, इसको कैलकुलेट किया जाए तो ये आ रहा है साठ हजार।